अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Anam Rabbani and I am your teacher of Social Studies for Grade 5. बच्चों, हम पढ़ रहे थे chapter number 3 life in desert and forest regions और आज हमने पढ़ना है Forests के बारे में, यानी जंगलात के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। Forests. At one time, many parts of the earth were covered by thick forest, but not today. यानी कि एक ऐसा भी वक्त था जब ज़मीन के कई हिस्से थिक फॉरेस्ट से कवर्ड थे, यानी कि बहुत ज़्यादा वेजिटेशन थी, प्लांटेशन थी, बहुत जंगलात थे, लेकिन आज ऐसा नहीं है। And what are the reasons? World's population has multiplied, more space is needed. उसकी वजह यह है कि हमारी दुनिया में आबादी बढ़ती चली जा रही है, पॉपुलेशन हैज़ इंक्रीज्ड। अब जिस तेज़ी से आबादी बढ़ रही है उसी तेज़ी से हमें रहने के लिए जगह भी चाहिए, इसीलिए फॉरेस्ट को काटा जाता है, जगह बनाई जाती हैं, घर बनाए जाते हैं। इसके अलावा भी जो फॉरेस्ट में लकड़ी होती है उसको मुख्तलिफ घर बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसी वजह से पहले की तरह हमारी दुनिया में अब बहुत से एरियाज थिक फॉरेस्ट से कवर्ड नहीं है। एंड अनफॉर्चुनेटली I think ये चीज़ बढ़ती चली जाएगी, क्योंकि जिस तेज़ी से हमारी दुनिया में पॉपुलेशन बढ़ रही है, हमें सोसाइटीज़ बनानी पड़ेंगी, कम्युनिटीज़ बनानी पड़ेंगी और उसके लिए हमें चाहिए होगी जगह। और वो जगह कैसे बनती है? वो जगह बनती है ट्रीज़ को कट डाउन करके, फॉरेस्ट को ख़त्म करके, which is unfortunately a very bad thing, लेकिन ऐसा हो रहा है। Talking about equatorial forest, where are they? Close to the equator, spreading north and south of it to the tropics. आपकी बुक में एक मैप बना हुआ है regarding temperate and equatorial forest. तो अगर आप उसको देखो और equatorial forest को देखो तो they are close to the equator, यानी कि जो लाइन है इक्वेटर की ये उसके करीब है, spreading north and south of it to the tropics, और उसके नॉर्थ और साउथ में फैल रहे हैं, स्प्रेडिंग फैलना, of it to the tropics, और जो ट्रॉपिक्स की लाइंस हैं उनकी तरफ जा रहे हैं, यानी कि वो इक्वेटर के करीब हैं और उसके नॉर्थ और साउथ में फैले हुए हैं और जा रहे हैं दोनों ट्रॉपिक्स की तरफ। So this was the location of equatorial forest.
Also known as tropical rain forest, हम equatorial forest को और क्या कहते हैं? हम उनको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी कहते हैं क्योंकि वहाँ पे बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं। Talking more specifically about the location of these forest, तो ये कहाँ कहाँ हमें मिलते हैं? ये हमें मिलते हैं साउथ अमेरिकन कंट्रीज में, अफ्रीकन कंट्रीज में, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में। These regions are also called hot wetlands. अब हम इन रीजन्स को और क्या कहते हैं? हम इन रीजन्स को हॉट वेटलैंड्स भी कहते हैं। और ऐसा क्यों है? Temperatures here are very high and there is a great amount of rainfall. हम ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ के जो टेम्परेचर्स हैं वो नॉर्मली बहुत ज़्यादा रहते हैं, गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है and there is a great amount of rainfall और बहुत ज़्यादा बारिश भी होती है। इसकी वजह क्या है? क्योंकि गर्मी ज़्यादा पड़ती है इसलिए हवा में वाटर वेपर्स भी ज़्यादा बनते हैं। जो ज़मीन पर पानी है वो वाटर वेपर्स में कन्वर्ट होता है, बादलों में जाता है। बादल जैसे ही एक स्पेसिफिक अमाउंट के बाद हैवी हो जाते हैं वाटर वेपर से तो फिर बारिश होती है and this process repeats itself, जिसकी वजह से यहाँ पे गर्मी भी ज़्यादा पड़ती है और यहाँ पे बारिशें भी बहुत ज़्यादा होती हैं। Average rainfall in a year is 200 to 250 centimeters. यहाँ पे जो एक एवरेज रेनफॉल है एक साल में वो कितनी है? That is 200 to 250 centimeters. अब बात कर लेते हैं हम अमेज़न रेन फॉरेस्ट की। अमेज़न रेन फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा फेमस है। रिसेंटली इनमें आग भी लग गई थी जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। इन ब्राज़ील, ये पाए किस जगह जाते हैं? ये पाए जाते हैं ब्राज़ील में। फैक्ट्स एंड फिगर्स याद रखिएगा क्योंकि आपको एमसीक्यूज में या फिल इन the blanks में ये चीज़ें आ सकती हैं। ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से these are important. World's largest rain forest. अब अमेज़न रेन फॉरेस्ट क्या है? It is the world's largest rain forest, यानी कि दुनिया का सबसे बड़ा rain forest. Then also known as the lungs of the earth, और क्योंकि ये सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट है, ये बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन बनाता है क्योंकि प्लांट्स ज़्यादा हैं, तो इसको हम और क्या कहते हैं? हम इसको लंग्स ऑफ the earth भी कहते हैं। जैसे इंसानों की लंग्स हैं, हम उनसे सांस लेते हैं, ऑक्सीजन निकालते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करते हैं, इनहेल करते हैं, बिल्कुल इसी तरह अमेज़न रेन फॉरेस्ट को हमारी अर्थ की लंग्स कहा जाता है। Heavy rainfall and fertile soil makes it possible for plants to grow quickly. अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा ग्रोथ होती है प्लांट्स की, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है हैवी रेनफॉल, यानी कि बहुत ज़्यादा बारिश का होना, एंड फर्टाइल सॉइल और ज़रखेज़ मिट्टी।
क्योंकि वहाँ की मिट्टी ज़रख़ेज़ है, उसमें बहुत से न्यूट्रिएंट्स हैं, इसके अलावा वो मॉइस्ट होती है हैवी रेनफॉल की वजह से, तो वहाँ पे जो प्लांट्स हैं उनकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा है और बहुत तेज़ है। इसी वजह से they are called thick forest और इसी वजह से वहाँ पे बारिशें भी बहुत ज़्यादा होती हैं। Some plants grow 15 centimeters in a day. Now 15 centimeters एक अच्छी खासी अमाउंट है अगर एक प्लांट एक दिन में 15 सेंटीमीटर ग्रो कर रहा है। That is a huge thing. The forests are so thick that when a tree dies or is chopped down, it does not crash to the ground. अब इन फॉरेस्ट में, इन जंगलात में इतने ज़्यादा प्लांट्स हैं, इतने ज़्यादा दरख्त हैं कि अगर कोई प्लांट या कोई दरख्त मर भी जाता है, when a tree dies, मर जाता है और इस चॉप डाउन या काटा जाता है, उसको चॉप डाउन किया जाता है, it does not crash to the ground, वो ज़मीन पर नहीं गिरता। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि साथ साथ यानी कि बिल्कुल थोड़े थोड़े फासले पे दरख्त उगे हुए हैं, प्लांट्स उगे हुए हैं, जिसकी वजह से अगर कोई दरख्त मर जाता है, मुरझा जाता है या उसको काटा जाता है तो वो सीधा ज़मीन पर नहीं गिरता, बल्कि it rest on the neighbouring plants, यानी कि वो साथ वाले दरख्तों में अड़ जाएगा, उनका सहारा ले लेगा, लेकिन वो सीधा ज़मीन पर नहीं गिरेगा। सीधा ज़मीन पर कोई चीज़ तब गिरेगी जब उसके इर्द गिर्द का एरिया खाली होगा, जगह होगी, देयर वुड बी स्पेस। लेकिन इन फॉरेस्ट में प्लांट्स इतने ज़्यादा हैं और एक दूसरे के इतने करीब करीब उगे हुए हैं कि अगर कोई प्लांट मरता है, कोई दरख्त मरता भी है या उसको चॉप डाउन भी किया जाता है तो वो सीधा ज़मीन पर नहीं गिरता, बल्कि आसपास के दरख्तों में, आसपास के प्लांट्स में अड़ जाता है। These forests are rich in medicinal plants. इसके अलावा इन फॉरेस्ट की क्या इंपॉर्टेंस है? They are rich in medicinal plants, यानी कि इनमें बहुत से ऐसे प्लांट्स हैं, बहुत से ऐसे पौधे हैं जो कि मेडिसिन्स के बनाने में काम आते हैं, दवाइयों के बनाने में बहुत ज़्यादा काम आते हैं। तो पहले हमने की ये इम्पोर्टेंस पढ़ी कि they are called the lungs of the earth, यानी कि ये इतने थिक हैं और इनमें प्लांट्स इतने ज़्यादा हैं कि ये बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से हम इनको कहते हैं lungs of the earth. Then we talked about their medicinal importance. Great variety of trees, good homes to animals. अब इन फॉरेस्ट में there is a great variety of trees, यानी कि जो डिफरेंट ट्रीज हैं, दरख्त हैं, प्लांट्स हैं, उनकी बहुत सी वैरायटी आपको यहाँ पे मिलेगी, बहुत सी इकसाम आपको इन फॉरेस्ट में मिलती हैं। तो इसका फ़ायदा क्या है? That they are good homes to animals.
ज़्यादा दरख्त होने का मतलब ये है कि जानवर भी ज़्यादा होंगे, ज़्यादा बर्ड्स होंगे, ज़्यादा इंसेक्ट्स होंगे, क्योंकि जहाँ भी सब्ज़ा होगा वहाँ पे जानवरों की तादाद भी ज़्यादा होती चली जाएगी। तो अमेज़न रेन फॉरेस्ट में भी there is a great variety of trees, दरख्तों की बहुत सी इकसाम है और उसी वजह से यहाँ पे जानवरों की भी बहुत सी इकसाम है, क्योंकि जानवरों ने अपने घर इन दरख्तों में बनाए हुए हैं। मिलियंस ऑफ स्मॉल इंसेक्ट्स, इसके अलावा यहाँ पे बहुत ज़्यादा तादाद में छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े हैं, इंसेक्ट्स हैं। So many different species that many have not even been named. इतनी ज़्यादा स्पीशीज हैं, इतनी ज़्यादा टाइप्स हैं डिफरेंट इंसेक्ट्स की that many have not even been named. बहुत सो के नाम तक नहीं पता अभी तक। इतनी ज़्यादा तादाद में यहाँ पर इंसेक्ट्स पाए जाते हैं कि आज तक रिसर्च की जा रही है, लेकिन ये समझा जाता है कि अभी भी बहुत सी ऐसी स्पीशीज़ हैं, बहुत सी ऐसी टाइप्स हैं जिनको अभी तक नाम नहीं दिया गया। Now children, there is a box in your book did you know के नाम से, उसमें लिखा है more rain can fall in a day in equatorial forest than in a whole year in a desert. वो आपको बता रहा है कि एक equatorial forest में एक दिन में इन अ डे जितनी बारिश होती है उतनी पूरा साल किसी डेजर्ट में नहीं होती। हम इनको रेन फॉरेस्ट इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि यहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा होती है। बारिश क्यों ज़्यादा होती है वो हमने पहले भी पढ़ा कि क्योंकि गर्मी ज़्यादा पड़ती है, सनलाइट ज़्यादा पड़ती है, तो पानी वाटर वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है, वाटर वेपर्स जाके क्लाउड्स को हैवी कर देते हैं एंड then it rains. तो फिर वो आपको ये बता रहा है कि एक दिन में equatorial forest में जितनी बारिश होती है इतनी बारिश पूरा साल किसी सहरा में नहीं होती, किसी डेजर्ट में नहीं होती। तो आज के लेक्चर में इतना ही, बाकी का हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर्स में। अपना और अपनी फैमिली का बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।